क्या आपको भी पसंद है aalu ki sabji खाना, आलू Dom खाना? आलू का बहुत वैरायटी होता है गाइस। गाइस मैं हूँ jonali और मैं हैदराबाद में रहती हूँ और मैं आप लोगों के साथ आज एक recipe शेयर करने जा रही हूँ जो आलू दम है, आलू झोल भी बोल सकते हैं। आलू हम लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है और ये aalu ki sabji देख के आप लोगों को शायद मालूम ही पड़ रहा है ये aalu ki sabji कितना ज़्यादा टेस्टी होने वाला है। तो आप लोग recipe देख लीजिए और ऐसे आप लोग बना लीजिए। देखिए मैंने प्याज मिर्ची ऐसे फ्राई कर रही हूँ कुकर में और मैं बनाएंगे कुकर में। और आलू तीन आलू ले लिया और तीनों आलू मैंने बड़े बड़े पीस में कर दिया, एक आलू का चार पीसेस कर लिया और इसमें मैंने दही के साथ ये हल्दी नमक मिर्ची ये सब मैंने मिला लिया है। तो एक अच्छा सा बैटर बना लिया है। उसके बाद मैंने ये टमाटर भी काट लिया है, एक ही टमाटर, क्योंकि मुझे इस सब्ज़ी में डालना है दही और ये दही के साथ मैं खास कर बनाएंगे और आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो मेरे ये ट्रिक आप लोग भी अपना लीजिए, आप लोग भी ऐसे बना लीजिए। और आप लोग कैसे बनाते हैं और आप लोगों को आलू Dom की ये सब्ज़ी पसंद है नहीं है वो भी आप लोग मुझे ज़रूर बताइए। और मैं ये जो दही के साथ ये मिक्स मसाला बनाया था तो मैं इसमें आराम से ये फ्राई कर लेंगे बहुत ही अच्छे से। उसके बाद मैंने डाल दिया टमाटर और टमाटर गलने के लिए मुझे थोड़ा सा नमक डालना पड़ेगा और सब्ज़ी में नमक बिना सब्ज़ी अधूरा है और मैं नमक मिर्ची थोड़ा ज़्यादा ही खा लेती हूँ। और इस सब्ज़ी में अगर थोड़ा तेल ज़्यादा देते हैं तो और अच्छा लगता है। और मतलब तेल अपना मर्ज़ी है, मसाला अपना मर्ज़ी है, जितना खाते उस हिसाब से डाल दीजिए। और मेरा बहुत ज़्यादा ही तेल गिर गया क्योंकि मैं इतना ध्यान नहीं दिया तेल डालने के टाइम में, तो मेरा ज़्यादा ही तेल इधर ज़्यादा हो गया। और ये बहुत ही अच्छे से मुझे ये फ्राई करना है मसाला को। और मसाला फ्राई होने के बाद मुझे ये डालना है आलू। और आलू ये सब्ज़ी अगर आप कढ़ाई में बनाते हैं तो आलू अलग से पहले फ्राई करना पड़ेगा। मैं कुकर में बनाएंगे बोल के मैंने एक ही से मतलब साथ ये फ्राई कर दिया। और चार पाँच सीटी देने से आराम से ये आलू उबल जाता है। और इस सब्ज़ी में गरम मसाला मेन इंग्रेडिएंट्स है, तो आप लोग गरम मसाला स्किप मत कीजिए। और थोड़ा बहुत ऐसे ढक के दो तीन बार आप लोग ऐसे अच्छे से ये फ्राई कर लीजिए मसाला के साथ। और जो मसाला के साथ ये फ्राई होता बहुत ही अच्छा लगता है। और ये फ्लेवर और अच्छा होने के लिए थोड़ा सा मैंने इसमें चीनी डाल दिया, क्योंकि दही डाला है इसमें, टमाटर डाला है, खट्टा ज़्यादा ना हो बोल के थोड़ा सा टेस्ट थोड़ा सा ही अलग होने के लिए मैं इसमें चीनी डाल दिया। और चीनी भी थोड़ा सा आ, मिक्स होने के बाद ये और दो चार मिनट इसे अच्छे से पकाना है। आप लोग जितना हो सके धीमी आंच में इस सब्जी को मतलब आलू को फ्राई कर लीजिएगा मसाला के साथ। जितना आप लोग फ्राई करेगा उतना ज़्यादा मतलब ये सब्जी टेस्टी हो जाता है। जब तक नीचे नीचे कुकर में चिपक नहीं जाता तब तक आप लोग ये फ्राई करते रहिए और आ, इस सब्जी का स्वाद लेते रहिए। तो आलू भी ऐसे हमारा हाफ फ्राई हो जाता है फ्राई करते करते, तो आराम से आप लोगों को मालूम पड़ गया होगा नीचे नीचे से पक गया। और इस टाइम मैंने डालेंगे पानी, और पानी मतलब एक गिलास दो गिलास डाल दीजिए, क्योंकि चार पाँच सीटी तो डालना ही है।
और ये सब्ज़ी है, जैसे ही हमारा पानी डाल देते हैं इसमें तो जैसे हम लोग इसमें दही डाला है ना, दही डालने से इसमें घी भी आ जाता है, क्योंकि दही हम लोग घर में बनाते हैं। तो ये देखिए ऊपर ऊपर घी भी आ गया और सब्ज़ी का स्वाद और अच्छा हो जाता है। और ये सब्ज़ी में हम लोग चार पाँच सीटी डाल दिया है और इसके बाद ढक्कन खोलने के बाद देखिए सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा कलर आ गया है। और सही में गाइस ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हुआ है। और ये सब्ज़ी जो हम गरम गरम चावल के साथ खाते हैं ना तब बहुत अच्छा मतलब लगता है, बहुत ही टेस्टी आता है। आप लोग भी एक बार मेरी ये तरीके से आप लोग ट्राई कर लीजिएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा। और ये आलू Dom की जो सब्ज़ी है ना, उबाल के भी बनाते हैं कभी-कभी, तो वो भी बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। और ये मेरी सब्ज़ी का फाइनल लुक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye guys.